आज मतदान हुआ है, ये मतदान पिछले बार की तुलना में काफ़ी कम है और लखनऊ तो वैसे भी बड़ा कम रहता है। आज लखनऊ ने फिर निराश किया लोगों को। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज हम 231 सीटों पर चुनाव संपन्न करा चुके हैं।
जी।
UTTAR PRADESH में आधे से ज़्यादा सीटों पर चुनाव समाप्त हो चुका है। अब हम एक सौ बहत्तर सीटें शेष बची हैं जिस पर आगे बढ़ रहे हैं चुनाव लड़ने के लिए। और ये 231 सीटें शायद UTTAR PRADESH का भविष्य तय कर चुकी होंगी कि सरकार कौन बनाने जा रहा है। लेकिन बड़ी हैरत की बात है ब्रजेश जी कि जिनका आज बूथ पर बस्ता नहीं लगा, ये कह रहे हैं कि हम सीट जीत रहे हैं। ये जो लोग बैठे हैं, जिन लोगों ने ये सोच के बस्ता नहीं लगाया कि हमको वोट कौन देगा, जाने दो बस्ता में खर्चा आएगा, लगाने कोई फायदा ही नहीं। और एक पार्टी ऐसी है कि बस्ता लगाओ चाहे ना लगाओ, वोट तो मिल ही जाएगा, बस्ता की जरूरत क्या है। तो ये कहाँ से जीतेंगे चुनाव? आज अगर आप लखनऊ का चुनाव देखें, राजधानी है, नौ सीटें हैं, तो जहां तक मुझे समझ में आता है कि भाजपा और समाजवादी पार्टी सीधे तौर पर लड़ी है, एकाध सीट पर बसपा भी लड़ी है, लेकिन अगर नौ में से आप अधिकतम किसी को सीट देंगे तो समाजवादी पार्टी दो या तीन सीट पे जीत पाएगी, बाकी सीटों पर भारतीय जनता पार्टी जीतती नजर आ रही है। बहुत स्पष्ट कह रहा हूं इसलिए कि हम लोग लखनऊ में काम करते रहे और कौन जीतेगा या हारेगा अलग बात है, लेकिन टिकट वितरण से लेके तमाम सारे ऐसे फैक्टर हैं जो बताते हैं कि लखनऊ में लड़ाई सपा और भाजपा के बीच है। बीकेटी हो, मोहनलालगंज हो, मलिहाबाद हो, वहां पर बहुजन समाज पार्टी भी कुछ जगहों पर रही, लेकिन शहरी क्षेत्रों में बस्ते गायब रहे इन लोगों के। कांग्रेस कैसे सपना देख सकती है कि लखनऊ में सीट जीतेगी जिसके पास चाय पिलाने वाले लोग नहीं बैठे रहे? तो ये वोट कम पड़ा, कहां से जीत जाएंगे ये? लेकिन एक बात मैं आपको कहूंगा कि ये चरण जो था, ये चरण इस चुनाव में हिंदू और मुसलमान के चरण पर आधारित था। ये चुनाव बहुत बम्पर वोटिंग हुई है लखनऊ में। साफ साफ फर्क, जिसको आप साफ कह सकते हैं, वो फर्क देखा जा सकता है। लेकिन जब, जब आप हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर, उन्नाव चलेंगे तब वहां पर लड़ाई बहुत कांटे की है। वहां पर त्रिकोणीय लड़ाई भी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जो पिछला प्रदर्शन था समाजवादी पार्टी का और बीजेपी ने जिस तरह से सफाया किया था, शायद इस बार ऐसी स्थिति नहीं रहेगी। इस बार लड़ाई बहुत कांटे की है और बराबर की है।
जो लोग 80 और 20 की बात करते थे आज वो भी दिखा, लेकिन आज नहीं दिखे तो आसिम वकार, एमआईएम का अता पता नहीं चला कि बुरका वाले जो लोग विरोध करते थे कि साहब वो तो पता नहीं कहाँ वोट जाएगा, वो कहते थे नहीं मुसलमान मंत्री हो मुख्यमंत्री हो हमारा।
जी, आज मैंने पाँच छः टेलीफोन करवाए वीरेंद्र जी कि असीम वकार जी DEBATE में आए, वो लखनऊ में हैं लेकिन सबसे कह रहे हैं वो लखनऊ से बाहर हैं।
हाँ, वही बात है कि वो तो गायब हो गए परिदृश्य से, ये लड़ाई सिमटती जा रही है।
जी,
आज के चरण में अधिकारी शामिल हैं, बड़े-बड़े मंत्रियों के नाम शामिल हैं और सरकार की साख शामिल है। चाहे वो टेनी महाराज से लेके लखनऊ में सरकारी जितने भी नौकरी पेशा लोग हैं, ये सब लोग वोट डालते, सरकार ने छुट्टी दी, वोट नहीं पड़ा, कम पड़ा। कोई शुक्ला की चाट खा रहा है, कोई शर्मा की चाय पी रहा है, वोट देने नहीं जाएंगे, लाइन लंबी लगी है। अरे भाई विधायक चुनना है, गिरगिटान नहीं चुनना है जो हर घंटा रंग बदल दे, ओ वोट देने और पार्टी बदल दे, वोट लगे बेकार चला गया। अरे सरकार चुननी है, आज तो निकलना चाहिए था लोगों को, लोगों ने नहीं, लोग नहीं निकले।
आपने वोट दिया वीरेंद्र जी?
हम लोग बाकायदा वोट डालने डाल कर आए हैं, टाइम निकाल कर वोट डालने गए हैं। और जो देखिए, जो जिम्मेदारी है अपने मनपसंद की विधायक और सरकार अगर चुननी है तो वोट तो डालना पड़ेगा।
अच्छी व्यस्तता में। जी
आज इस चरण में एक चीज और दिखा, यहां गर्मी सर्दी की बात नहीं थी, यहां मुद्दा था रोजगार का और पुरानी पेंशन का। ये भी काफी बड़ी संख्या में, चूंकि यहाँ नौकरी वाले लोग ज्यादा हैं, सर्विस क्लास है, मध्यम वर्ग है, विभिन्न जिलों से आए हुए लोग हैं, बहुत सारे लोग किराए पर रहते हैं, बहुत सारे लोग प्राइवेट संस्थानों में काम करते हैं। तो ये सब चीजें यहाँ पर बड़ी महत्वपूर्ण हो गई इस चरण में। उनसठ सीटें बड़ी ये महत्वपूर्ण है और ये निर्धारित कर देंगी कि प्रदेश में किसकी सरकार बन रही है।
जी वीरेंद्र जी,
देखिए,
जी कंक्लूड करें जी।
चुनाव में तो पैसा खूब बांटा जाता है, लेकिन ये पैसा बाद में जनता की जेब भी काटी जाती है। जो लोग पैसे पर, दारू पर प्रभाव में वोट देते हैं वो बाद में पछताते हैं। हम लोग इस प्रदेश में हैं जहां पर गरीबी है, बेरोजगारी है, गरीबी मिटाने का नारा दिया जाता है, गरीबी मिटी नहीं, गरीबी मिटाने वाले लोग करोड़पति अरबपति हो जाते हैं। ये इस प्रदेश में चुनाव के समय में लोग भूल जाते हैं, वो जातिवाद पर, धर्मवाद पर, हिंदू मुस्लिम पर वोट दे आते हैं। सावधान रहना है, मनपसंद सरकार चुनना है। तो बस चूंकि समय कम है और आपने कहा है, तो देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि मेरी बातों से जो जाहिर है उसे छिपाए कैसे और तुम्हारी मर्जी के मुताबिक नजर आए कैसे।
जी।
तो सच बोलने की जरूरत है, क्योंकि सच से ही जनता का भला होना है। बहरहाल एक साहित्यकार ने लिखा है कि झूठ की आंधी सच्चाई का दीपक बुझा नहीं सकती, और कोशिश कर ले आग पानी को जला नहीं सकती, और जिसके साथ खड़ी है जनता जनार्दन की ताकत, उसे दुनिया की कोई ताकत हरा नहीं सकती। तो ये लोकतंत्र का आज बड़ा दिन था, उसकी विजय का दिन था।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहनों भाइयों, Koo ऐप पर हमने एक प्रश्न पूछा आज के DEBATE को लेकर। प्रश्न ये है कि।